और मैंने एक पैन लिया है। देन इसके बाद हमें इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड करना है। आपको अगर लेस ऑयल बनाना है तो आप एक चम्मच ऑयल ऐड कर सकते हैं। देन इसके बाद हमें दो बड़े प्याज कट करके लेने हैं। ये प्याज ऐसे कट करने हैं जैसे हम भुजिया बनाने के लिए करते हैं, उस प्रकार से हमें ये प्याज कट करके लेने हैं। और ये प्याज हमें सबसे पहले ब्राउन होने तक भून लेने हैं। ये जल्दबाजी में बनने वाली रेसिपी है। अगर अपने घर पे मेहमान आते हैं तो जल्दबाजी में हम क्या बनाइए, हमेशा हमको सवाल सताते रहता है। इसीलिए आज हम ये जल्दबाजी में बनने वाली रेसिपी बनाने वाले हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा प्याज अच्छी तरह से ब्राउन होने तक हमने भून लिया है। देन ये मैंने लहसुन की कलियाँ ली है, तीन से चार लहसुन की कलियाँ लेनी है और ये बारीक चॉप करके लेनी है। अब ये हम लहसुन की कलियाँ और ये जो प्याज है हमारा वो दोनों मिक्स करके अच्छी तरह से हमको भून लेना है। देन ये मैंने तीखा बनाने के लिए तीन से चार हरी मिर्च ली है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, वरना आप कम भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद ना हो तो। और ये भी अच्छी तरह से हमें भून लेना है ताकि हमारा पास्ता और मैगी की टेस्ट अच्छी से आएगी। यहाँ पर हम पास्ता और मैगी उबाल के नहीं लेने वाले हैं, कच्चे ही हम डालने वाले हैं। सो ये रेसिपी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये मैंने मिंट लीव्स लिए हैं, ये मैंने फ्लेवर के लिए लिया है क्योंकि इसका स्वाद और इसका टेस्ट बहुत अच्छे से आता है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। अगर आपको पसंद ना हो तो आप अवॉइड कर सकते हैं। एक चम्मच हमें घी डालना है स्वाद के लिए और आप यहाँ धनिया भी डाल सकते हैं। अगर आपको पुदीना ना पसंद हो तो आप धनिया डाल सकते हैं। ये मैंने आधा चम्मच रेड चिली पाउडर लिया है। देन हमें डालना है स्वादानुसार नमक डालना है और एक चम्मच सोया सॉस डालना है। यहाँ मैंने ये गाढ़ा सोया सॉस लिया है। अगर आपका लाइट सोया सॉस हो तो आप दो चम्मच डाल सकते हैं। अब हमारे सब मसाले डाल के हो चुके हैं और ये अच्छी तरह से हमें आधा मिनट के लिए फ्राई करके लेना है। ये हमें धीमी आंच पर फ्राई करना है, हाई फ्लेम पर नहीं फ्राई करना है वरना ये जल जाएगा, इसलिए हमें धीमी आंच पर ही फ्राई करना है। देन ये मैंने सबसे पहले एक गिलास पानी लिया है। ये रेसिपी बनाने के लिए हमें दो से अढ़ाई गिलास पानी लगता है। सो ये मैं पानी किस प्रकार से डालूँगी ये आप ध्यान रखिएगा। अब मैंने आधा गिलास पानी डाला है। अब तक हमारा डेढ़ गिलास पानी डाल के हो चुका है। सबसे पहले ये हमें पानी उबाल लेना है अच्छी तरह से।
आप देख पा रहे हैं हमारा पानी अच्छी तरह से उबलने लगा है। ये मैंने एक कप पास्ता लिया है, इसे मैक्रोनी भी बोलते हैं। आप कौन से भी साइज़ और शेप का ले सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। इस प्रकार से हमें एक कप पास्ता ले लेना है। ये पास्ता पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब हमें ये पका लेना है। सबसे पहले पास्ता ज़्यादा नहीं पकाना है, आधा कच्चा ही हमें इसे पका लेना है। और जो हमारा पानी बचा था आधा गिलास, वो भी हमने इसमें डाल लिया है। अब तक हमारे दो गिलास इसमें पानी डाल के हो चुके हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा पास्ता उबलने लगा है। ज़्यादा समय नहीं लगता है, आप इसे ढककर भी पका सकते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा थोड़ा सा ही अभी इसमें पानी बचा है और हमारा पास्ता पक चुका है अच्छी तरह से। ये मैंने दस रुपये वाली मैगी ली है, आप कौन से भी ब्रांड की ले सकते हैं। देन इसके बाद ये जो मैगी का मसाला होता है वो भी हमें इसमें डाल लेना है। आप देख पा रहे हैं ये मैगी आप तोड़कर भी डाल सकते हैं और ऐसे साबुत भी रख सकते हैं। अगर आपको तोड़कर डालनी है तो आप हाथ से तोड़कर डाल सकते हैं, वरना ये पकते समय भी आप तोड़ सकते हैं। देन इसके बाद ये मैंने मैगी के लिए आधा गिलास पानी डाला है। अब तक हमारा अढ़ाई गिलास पानी हो चुका है। आप देख पा रहे हैं इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं लगता है, इतना पानी हमें इनफ है। आप देख पा रहे हैं मैंने मैगी तोड़ कर ली है और ये मैगी पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, सिर्फ दो मिनट ही लगते हैं। ये मैंने आधा चम्मच रेड चिली पाउडर लिया है स्वाद के लिए। अगर आपके पास बेडगी मिर्ची की पाउडर हो वो भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि उससे कलर बहुत अच्छा आता है। आप देख पा रहे हैं हमारा मैगी और पास्ते का पानी पूरा जा चुका है, थोड़ा ही बचा है। अब हमें इसे सुखा लेना है। इस प्रकार से रेसिपी घर पर ट्राई कीजिएगा, अपने फैमिली को भी खिलाइएगा। देन मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसे लगी। इस प्रकार से हमारे मैगी और पास्ता की डिलीशियस रेसिपी तैयार हो चुकी है। चलिए तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।